जारखन हाइकोट के करे आदेश के बाद जो है डैम एरिया में जितने भी अतिकरमन करके कहीं सालों से रह रहे हैं उनके घड़ों को तोरा जा रहा है गरीबों का बात कहना है कि अमीरों को घड़ को नहीं तोरा जा रहा है है यह लोग को एक्षन नहीं है यह बड़ा आदम है पैसा दे के खुलों को बंद करा देता है चाहें सीयों को टो चैनल किसी को भी दो उससे हमको मतलब नहीं है यह पूरा डेम एक्वाइर में कोना में है इसे लोग के पास पैसा है लोग उपर कोई एक्षन नहीं है हम लोग गरीब आदमी है 2017 में टूटा है हाई कोट में केस है उसके बाद केस है वोग कोई अभी आधेस सुचित नहीं किया है अब इन लोग के उपर notice lettered link के दिया है CO को DC को ये लोग अपना आ के आंदाजी ना किसी के पास notice दिये हैं ना किसी को कोई खबर है CO कल आये हैं एक कैस्तारी को साम में announcement करवा हैं कि आप लोग अपना समान खाली कर लिजे और हम कल तोड़ेंगे लोगों ने विरोध करते हुए पुलिस और परसासन के टीम को उनके जमीन के काज़ात दिखाए उन्होंने कहा कि इन सभी घरों को होल्डर टैक्स रसीद आधी काते जा रहा है अगर यह जमीन अतिकर्मन की गई है तो सरकार को इसके लिए पहले ही रोक लगा देना चाहिए था जिसको जमीन का लागान बोलते हैं जिसको रसीद बोलते हैं वो पिपर है मेरे पास यह मेनुवल है हाथ से काटा हुआ जिसको बरत शियुक्ष दोजार नव दास 11 वारा कर उसके बांद आनलाइन है पूरा एकषत तक यह टिसी शाओ पर मीशन से मेरा जमीन रस्ति हुआ है पूरा रसीद है एकाष तक अपडेट है पूरा सारा है हैं तो भी रोजिस्ट्री कैसे हुआ तो जाएगा बीस जेल जाएगा स्योज जाएगा जो जितना पेटी लिया अब जेल जाएगा और क्या होगा सब पर करवाई होगा कोठा ना कानून है बाइस तोटल है बहुत है सब कागजाते हैं अपडेट है अपडेट है अपडेट है इनके नाम से नाम से कितने घर हैं आप लोग आपको नहीं तोड़ा जा रहा है हमारे Celia भी नहीं तोड़ा जा रहा है हमारा पीछे नहीं तोड़ा जा रहा है कि वल सीर्फ हमारा चेकर तोड़ा जा रहा है कि तो अखरी जमीन है रहम आप बोलिए जाकराकम एकुर्ए करें आकर आके मैंध करें किय्यों यह वह अगर सरकार जमीन पर सरकार जमीन पे सरकार कहती है कि हमें घर ढएने की बात के लिए पहले बसाने की बात करनी चाहिए रहें थी फिर उजारने की बात होती तो सही रहता अपने घरों को टूटा देख लोगों के चेहरों पर बेबसी और साब जहलक रही थी 10-15 वर्सों से यहां पर वो रह रहे हैं आपस में दूसरे को संतावना दे रहें इसी बिच लंबे समय से वहां रह रही पुष्पा देवी का अपने घर को तुटा देख अचानक तपयत भी कल गई यह देख वहा कि अधिकर्मन कारी को रोकने का निर्देश दिया उन्होंने कहा कि अगले दो तिन दिनों के बाद फिर से शुरूप किया जाएगा करकता हूं कि रखक अधर जाएंगे अधियन इन कर słu में जूआए १िस अधार आता जत्राज हुआकम को हैं अध्यु आ आपके मॉर्टी 29.65 459 तबहिंबने कि इपदेटे वको तोड़ा हुका के डी वोला बेरोंग एशरहिए कर ले जो अधिवारर हो अधिछारहन में होसिए को तूड़ाःगे जो अधिवारर में नहीं है उनको कज़ो तोड़ तेंगा जिसका हमरे पास पेपर है अधि गरहन का उसको ही तोड़ते हैं उसके पहले नापी हुआ डिमारकेशन किया गया उसको ही किया नोटीस दिया गया बिना नोटीस काम किसी को छेड सकते हैं क्या है है कागज है दिये सर वह कुछ नहीं को लेकि हम लोग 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 फसेगा तो फसेगा आप यहीं हम लेग यह घेड हैं फिल्ड में हम लौड परसो के डिट मिक गए हैं वार पेपर सारे वेरिफाई करवा हैं उनसे और डीस और पिस पर बोले भी किम जा लेंगे जा कि यह कर वाइंगे आपको पताया ने सर कितना आपको आपको क्या आपको पाले के अपने बात नहीं है इस तरकारी जमीन है पानी जल विभाग इसमें कितना पैसा गोटाला हुआ था वह ही जालेंगे वह लोग किये हैं अंडीर रुप्रा मंधा सिर्डाला हुआ कितना इरिया लेंज एक्वाइर वो इसमें प्रॉपर आजाएंगे अगर बोरेंगे इंके एक्वेसर इंके पास खुद में है प्रॉपर कि कहां तक इन लोग तक इन लोग अगर जोग जो बोल रहें तीन सो एकर तो इसमें कितना लेकिन अब देखने वाले बात होगी एक आगजाद जो जितने कागजाद गरीबों के पास है यह कितने जायज है और इस पर क्या कुछ कारवाई की जाती है क्योंकि इनकी ओर से करेंगे इसे पदाधिकारियों पर जिन्होंने पैसे लेकर हमें दे तो दिया रह भी रहे थे हमने कहीं साथ उसे अगर सरकारी जमीन थी तो सरकारी बोर्ड क्यों नहीं लगे थे इतने आचानक से आके क्यों तोड़ा गया समय क्यों नहीं दिया गया और अब यह देखने वा झाल